गुड इवनिंग, नमस्कार, welcome all of you Katare institute पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Mukesh katare. दोस्तों, 2022 की जो पीटी है ये 21 मई को होनी है और इस 21 मई के एग्ज़ाम को लेकर के आपकी प्रिपरेशन किस लेवल पर है उसी को ध्यान में रखते हुए एक लेक्चर मैंने पहले बताया था जिसमें सन 2017 से लेकर के 2021 तक जो क्वेश्चन पूछे गए उन क्वेश्चन पेपरों उन क्वेश्चन का लेवल क्या था, और वो पिछले बार बताया था मैंने आपको हिस्ट्री के क्वेश्चन थे। आज मध्य प्रदेश के इतिहास रिलेटेड 2017 से लेकर के 2021 तक के एग्जाम में कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं और उनका लेवल क्या है, आगे आप अपनी तैयारी उसके हिसाब से ठीक से करेक्ट कर पाएँ, अभी भी समय है तो उसको ध्यान देते हैं। मैं सबसे पहले 2017 की बात करता हूँ। 2017 पीटी में जो क्वेश्चन आए थे तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन थे 5। जैसे एक क्वेश्चन था कि मांडू में स्थित जंतर महल का निर्माण इनमें से किस शासक के द्वारा करवाया गया था। आंसर नहीं बता रहा हूं यहाँ पर, मैं सिर्फ आपको ये 4 सालों का 2017 से 21 तक के, यानी इन 4-5 सालों के क्वेश्चनों को एक साथ कंसाइज करके बता रहा हूँ। आप भी ये काम कर सकते हैं, अगर आप प्रिपरेशन सिंसियरली कर रहे हैं तो आपको टॉपिक वाइज क्वेश्चनों को सेपरेट कर लेना चाहिए। नहीं किया है तो कोई बात नहीं, आपको ये काफ़ी जल्द तक सपोर्ट करेंगे। तो मांडू में जो जंतर महल है उसका निर्माण किसने किया था, ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब ये जंतर महल को लेकर के जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन ऐसा था कि कभी आंसर मिला किताबों में, कहीं पर नहीं मिला तो मिल जाता है। अब एक बार थोड़ा सा अगर हम एमपी स्पेसिफिक जब से इस नए सिलेबस के अकॉर्डिंग जो बदलाव किया गया है, यानी सिलेबस में आप देखोगे कि 10 यूनिट में पेपर डिवाइड किया है। पहला GS पार्ट 1, तो पहली यूनिट में मध्य प्रदेश का इतिहास, संस्कृति और साहित्य को लेकर के रखा गया है। तो इसमें लिखा है कि मध्य प्रदेश इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाएं, प्रमुख राजवंश, स्वतंत्रता आंदोलन में मध्य प्रदेश का योगदान, है ना, कला, जनजातियां। तो ऊपर की ये दो लाइनें जो हैं ये हिस्ट्री से संबंधित होती हैं। तो अब जो नए कुछ आपको टॉपिक मिलते हैं, नए जो नोट्स मिलते हैं या नई किताबें मिलती हैं, उसमें थोड़ी बहुत जानकारी इस क्वेश्चन के संबंध में आपको मिल जाती है। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था जो बड़ा अजीबो गरीब क्वेश्चन था, 2017 की पीटी में पूछा गया कि खजुराहो के मंदिर से चोरी हुई उस प्रतिमा का नाम क्या था जिसे कनाडा के प्रधानमंत्री ने भारत के प्रधानमंत्री को सौंपा। ये तात्कालिक जो करंट अफेयर है उससे भी रिलेट किया जा सकता है और दूसरी तरफ इसे मध्य प्रदेश के इतिहास से भी हम संबंधित कर सकते हैं कि MPPSC का ये क्वेश्चन है जो कि एमपी हिस्ट्री से बिलोंग करता है, है ना। लेकिन ये करंट अफेयर से ज़्यादा संबंधित होता है, चूँकि जो नरेंद्र मोदी थे वो विजिट करने गए थे तब जा कर के वो है उन्हें वो प्रतिमा सौंपी गई थी, तो उस समय के न्यूज़पेपर में ये काफ़ी हद तक आया था। तो ऐसे क्वेश्चनों को हम किसी किताब में तैयार नहीं कर सकते, उसमें आपको ये नहीं मिलते।
नेक्स्ट जो सिंपल सा क्वेश्चन है कि चंद्रशेखर आजाद का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ था, तो ये क्वेश्चन आसान है, कोई इसमें समस्या नहीं है। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन था कि इनमें से कौन परमार वंश का शासक नहीं था। अब डायनेस्टी हम पढ़ते हैं अलग अलग वंश के शासकों को लेकर, विशेषकर मध्य प्रदेश के संबंध में। यहाँ जो चार राजा दिए हैं, हम उपेंद्र के बारे में पढ़ते हैं, मुंज के बारे में पढ़ते हैं, लेकिन आगे के जो शासक हैं, वैसे तो हिस्ट्री में कई सारे राजा होते हैं। आ, मैं ये मानता हूँ कि अगर आप PSC लेवल के क्वेश्चन पेपर को सेट करते हो तो ऐसे राजा का नाम लिखना चाहिए, ऐसे राजा के कार्यों को पूछना चाहिए जिसने कुछ उल्लेखनीय कार्य किया हो। सिर्फ जैसे एक क्रिकेट के ओवर में छः बॉल होती है, पता चला कि पाँच जीरो चली गई और एक में सिक्स लगा दिया, तो जो पाँच जीरो गई थी उनकी वैल्यू उतनी ज़्यादा नहीं रहती है। तो कुछ ये इसी तरीके का क्वेश्चन था कि अब चार नाम दिए हैं, अब बताओ इसमें कौन परमार वंश का नहीं था। टफ क्वेश्चन है, अगर आप इसको बहुत डिटेल में पढ़ेंगे तब आपसे ये बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था धंगदेव किस वंश के शासक थे। ये अच्छा क्वेश्चन था, सरल क्वेश्चन माना जाता है, ये कठिन नहीं माना जाता। धंगदेव जो थे चंदेल वंश के शासक थे, जिन्होंने खजुराहो के मंदिरों का निर्माण भी किया था, तो उसके संबंध में तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो 2017 में पूछे गए वो पांच पूछे गए थे। अब 2018 की पीटी की बात करते हैं, इसमें मध्य प्रदेश के इतिहास को लेकर सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए, 10 क्वेश्चन थे जो एमपी की हिस्ट्री को बिलोंग करते हैं। कैसे क्वेश्चन थे वो देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन था कि किस नरसंहार को मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग कांड कहा जाता है, और आयोग हमेशा की तरह पहले गलत आंसर देता है, बाद में स्टूडेंट जब उन्हें करेक्ट करते हैं तो उनके सही आंसर दिए थे। तो ये जब हम एमपी की हिस्ट्री पढ़ते हैं तो हमें हर किताब में ये मिल जाता है। फिर अगला क्वेश्चन भी बहुत सिंपल सा था कि गुजरी महल जो है वो किसने बनवाया था। ठीक आसानी से ये हमें किसी भी एमपी की किताब पढ़ते हैं उसमें ये देखने को मिल जाता है। अगला क्वेश्चन था कि मानव सभ्यता के विकास की कहानी दर्शाने वाला देश का सबसे बड़ा संग्रहालय इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय कहाँ है। ये भी बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है, इसमें कोई बड़ी कठिनाई नहीं थी। फिर 1842 के बुंदेला विद्रोह में प्रमुख भागीदारी देने वाले राजा हृदय शाह किस स्थान के जमींदार थे। जब तक ये क्वेश्चन नहीं आया तब तक हम एमपी में हिस्ट्री को इतनी गहराई से नहीं पढ़ते थे। ये क्वेश्चन 2% लोगों से ही उस समय बना था तात्कालिक समय में। अब हम इसको पढ़ते हैं और उस समय ये मध्य प्रदेश हिंदी ग्रंथ अकादमी की किताब है, उसमें भी ये मेंशन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था कि अठारह सौ सत्तावन का जो पहला स्वतंत्रता संग्राम भोपाल के किस वीर ने बहादुरीपूर्ण मुख्य संघर्ष कर बलिदान दिया था। ये क्वेश्चन लेवल अच्छा है, लेकिन ऐसा कहना कि किताबों में नहीं मिलता, मिलता है। ये हिंदी ग्रंथ अकादमी की किताब में दिया गया है, उसके बाद उसी को कॉपी करके मैग्रो हिल में दिया गया है, और कोई भी किताब उठाओ उसमें भी हमें ये मिल जाता है, लेकिन कठिन क्वेश्चन है।
अगला था कि इनमें से परमार राजवंश के इतिहास पर प्रकाश डालने वाला स्रोत कौन सा है। ये बहुत ही कठिन क्वेश्चन था, बना ही नहीं, तुक्के लगा करके इसके सही आंसर दिए गए थे, है ना। 2018 की प्री में पदम गुप्त का नव सहसांक चरित, मेरुतुंग का प्रबंध चिंतामणि, अगले दो ऑप्शन लिखे थे उदयपुर प्रशस्ति और उपरोक्त सभी। जहां तक कि शायद ऑल ऑफ the above इसका राइट आंसर था। तो हम राइट आंसर यहाँ लगा नहीं रहे, हम सिर्फ उन क्वेश्चनों को देख रहे हैं जो प्रीवियस ईयर में मध्य प्रदेश के इतिहास से संबंधित पूछे गए। चित्तौड़ का त्रिभुवन नारायण मंदिर किसने बनवाया, ये क्वेश्चन भी बहुत ही कठिन कठिन था। जिस लेवल पे तैयारी करते हैं और करवाई जाती है वहां पर ऐसे क्वेश्चनों को हम सॉल्व नहीं कर रहे थे, ठीक है। पूछे गए तो एक बार फिर से डीप नॉलेज के साथ इसको पढ़ाना शुरू कर दिया। अगला है कि मांडू के जहाज महल का निर्माण किस शासक ने करवाया था। ये कुछ कठिनाई के साथ मिल जाता है, किताबें भी जो दी एमपी की हिस्ट्री से रिलेटेड है या एमपी के GK से संबंधित है उसमें कुछ में मिल जाता है। फिर ये क्वेश्चन भी बड़ा परेशान कर रहा था, बोधन दउआ के बारे में पूछा गया था। जब ये पूछा गया तब इसके सही आंसर लोगों को पता चले, जब तक नहीं पूछा गया था तब तक इसके सही आंसर नहीं पता थे। लेक्चर को देखने के साथ साथ चैनल सब्सक्राइब भी करते जाओ, इसे शेयर भी करते जाओ, आपको कंटिन्यूस लेक्चर मिलते रहेंगे। सुबह आपको साढ़े दस से पूरे के पूरे क्लास के वीडियो भी आपको यहीं पर उपलब्ध हो जाते हैं, जो फ्री होते हैं, आप उनका बेनिफिट ले सकते हो। अगला क्वेश्चन पूछा गया था जो स्टेटमेंट पर आधारित था, इन वाक्यों पर विचार कीजिए। पहला वाक्य था मांडू धार जिले में है और दूसरा मांडू में हिंडोला महल है, और फिर इसकी कोडिंग दी गई थी। तो टोटल 10 क्वेश्चन पूछे गए थे। ये क्वेश्चन ऐसा था कि ठीक है, एक अच्छी पढ़ाई करने वाले व्यक्ति से बन जाएगा। ठीक, 2017 में 5, 18 में 10, अब 19 में 2019 में फिर क्वेश्चनों की संख्या कम हो गई थी एमपी की हिस्ट्री को लेकर। देखें <clears throat> क्या क्या क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। भोपाल राज्य के मूल संस्थापक कौन थे, तो ये मिल जाता है, हर किताब में मिल जाता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि राजा वीर सिंह देव की राजधानी कहाँ थी। अब ये वीर सिंह देव कौन से थे, इसको लेकर के एंड तक कंफ्यूजन रहा जब तक कि फाइनल आंसर शीट निकल के नहीं आ गई थी। तो ये क्वेश्चन काफी अच्छे लेवल का था। <clears throat> नेक्स्ट, मांडू विजय दक्षिण विजय की कुंजी था, ये किसने कहा, ये किसका स्टेटमेंट है। तो जो थोड़ा सा हिस्ट्री बहुत डिटेल में पढ़ते हैं या वे लोग जिनका कभी हिस्ट्री ऑप्शनल रहा उनसे तो ये आसानी से बना था, शेष उनसे नहीं बन पाया। भीमबेटका को किसने खोजा, इजी गोइंग क्वेश्चन था, तो इसमें वाकड़कर जी का नाम आता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सात सागर नौ नारायण और चौरासी महादेव की परिक्रमा मध्य प्रदेश के किस नगर में संपन्न होती है। तो इसको हम मध्य प्रदेश की हिस्ट्री से भी जोड़ सकते हैं, मध्य प्रदेश के जो ऐतिहासिक स्थल हैं उससे भी जोड़ सकते हैं। इसका भी उत्तर आपको नहीं मिलता है जब फाइनल आंसर शीट में तुक्के लगा करके पता चला कि हाँ भाई इसका ये करेक्ट आंसर होगा, मगर ये क्वेश्चन ऐसा था जो सामान्यतः हमें किताबों में नहीं मिलता है।
राजा भोज के किस कवि ने जैन धर्म अपना लिया था? अब बताओ, इस तरीके का क्वेश्चन पूछा गया है MPPSC की प्री में, और इस लेवल पे अगर वो क्वेश्चन पूछते हैं तो नहीं बनते हैं बिल्कुल, ये आप सच मान लो, तुक्के लगा करके ही ऐसे क्वेश्चनों के आंसर मिलते हैं। अगला आता है, होता है जब फाइनल आंसर शीट आ गई उसके बाद बहुत सारे लोग आते हैं जो क्रेडिट लेते हैं कि देखो हमने ये किताब छपवाई थी या मेरी ये किताब थी उसमें तो ये लिखा था, लेकिन उसके पहले ना तो उनकी किताब का पता था और ना ही उनके ऐसे क्वेश्चनों का पता था। विश्व विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल सांची का प्राचीन नाम क्या था? ये क्वेश्चन अच्छा है, बन जाता है। टांटिया भील का वास्तविक नाम क्या था? ये क्वेश्चन भी पूछा गया और इसको पूरी तरीके से उलझा के रख दिया था कि टांटिया भील का जो वास्तविक नाम क्या था। पहले मॉडल आंसर शीट, उसमें गलतियां, फाइनल आंसर शीट में फिर उसमें सुधार किया गया। तो आठ क्वेश्चन पूछे गए थे 2020 की पीटी में, ठीक है, 2020 की हम प्री की बात कर रहे हैं, वहां पर आठ क्वेश्चन पूछे गए थे। नहीं, ये 19 की बात कर रहे हैं, सॉरी, इसमें थोड़ा सा ये 19 में आठ पूछे गए थे। अब आ जाते हैं 2020 की प्री में, थोड़ा सा ये सीक्वेंस गड़बड़ हो गया है, 20-21 हो गया। नेक्स्ट जो प्रीवियस यानी पिछली साल जो पेपर हुआ था उसमें एमपी की हिस्ट्री से कितने क्वेश्चन आए थे तो और कौन-कौन से क्वेश्चन थे, शायद पांच क्वेश्चन आए थे। मालव संवत इस नाम से भी जाना जाता है, अच्छा क्वेश्चन था, मतलब काफ़ी पढ़ाई करने के बाद आप इसका उत्तर दे सकते हैं। फिर इसमें पूछा गया था कि इनमें से कौन सा मध्यकालीन शहर छींट नामक छपे हुए सूती कपड़े के लिए प्रसिद्ध था, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है, ये भी आसानी से नहीं बनता है। नेक्स्ट कि इनमें से कौन सा कथन मध्य प्रदेश में स्वतंत्रता आंदोलन के संबंध में असत्य था, ठीक है, एमपी के स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित था, तो ये क्वेश्चन सरल नहीं था, ये काफी कठिन था। एक किताब आती है उपकार प्रकाशन की, उसमें ये कहीं मिल जाता था, बाकी किताबों में ये नहीं मिला है, सारे स्टेटमेंट नहीं मिले। गोटमार मेले का आयोजन, ये सरल सा क्वेश्चन था। अगला, चंदेल राजा ने महमूद गजनवी का सामना किया था, कौन से चंदेल वंश के शासक? तो ये पांच क्वेश्चन पूछे गए थे। अब आप यहाँ पर देख सकते हो कि किसी ईयर में, जैसे 2019 के पेपर में हम देखें तो बड़े कठिन क्वेश्चन थे एमपी की हिस्ट्री को लेकर, और कुछ क्वेश्चन ऐसे मिले कि जो आसानी से बन जाते हैं। और यही जब हम ओवरऑल हिस्ट्री के क्वेश्चनों को देख रहे थे 2017 से लेकर 21 में, तब भी यही स्थिति हो रही थी कि सात से आठ क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तीन क्वेश्चन बन रहे हैं, बाकी चार से पांच क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं अभी की स्थिति में। तो ये हमें ये बताता है कि आप जो भी तैयारी कर रहे हैं, जिन नोट्स को पढ़ रहे हैं, जिन किताबों को पढ़ रहे हैं, तो थोड़ा सा पुराने सा पिछले ईयर में पूछे गए क्वेश्चनों को भी देखते जाओ, क्या उसका 50% भी आप सॉल्व कर पा रहे हो या उसका 50% भाग भी आपको उन किताबों में मिल रहा है। अगर मिल रहा है तो बहुत अच्छा है, नहीं मिल रहा है तो आपको चेंज करने की ज़रूरत है। या तो उन किताबों को बदलिए, उन नोट्स को बदलिए या अपने तरीके को बदलिए। तो अगले वीडियो में हम पॉलिटी से जो क्वेश्चन पूछे गए पिछले 2017 से लेकर 21 तक, उनकी चर्चा करेंगे, कौन से क्वेश्चन है और उन क्वेश्चनों को कहाँ से हम तैयार कर सकते हैं, पॉलिटी कहाँ से पढ़ी जा सकती है। आपके जो भी डाउट्स रहेंगे वो भी आप लाइव मुझसे पूछ सकते हैं। ये लेक्चर आपको कल मिलेगा रात को साढ़े नौ बजे। तो thank you so much, good luck and.